सो, बहुत सारे स्टूडेंट को कोड से रिलेटेड परेशानी है कि आखिर कोड कौन सा लगाएं NEET को फॉर्म भरते हुए। तो फॉर्म भरते हुए कौन सा कोड लगाएं, इस कोड को जानने के लिए, समझने के लिए आपको क्या-क्या चीज़ें करनी पड़ेगी, ये जानकारी हासिल करते हैं। सो, कोड को लगाना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप गलत कोड लगा देंगे तो हमेशा परेशान रहेंगे। तो क्या सही कोड है, आइए समझते हैं। कोड वन का मतलब है कि आप अभी-अभी ट्वेल्थ में आए हैं, आप अभी-अभी ट्वेल्थ में आए हैं, यानी ट्वेल्थ अपीयर हैं, मतलब इस साल दो हज़ार इक्कीस में आपने अभी अभी आप क्लास ट्वेल्थ में हैं, दो हज़ार इक्कीस में आप अभी क्लास ट्वेल्थ में हैं, ठीक है। तो दो हज़ार इक्कीस में अगर आप अभी क्लास ट्वेल्थ में हैं और आपने एग्ज़ाम नहीं दिया है तो कोड वन लगाइएगा, ठीक है। इसके अलावा कोड टू का मतलब है कि आप ड्रॉपर हैं, यानी आप ट्वेल्थ पास कर चुके हैं, ट्वेल्थ पास कर चुके हैं, तो जो ट्वेल्थ पास आउट हैं, ठीक है, तो कोड टू लगा सकते हैं। कोड थ्री का मतलब ये है कि ड्रॉपर, यानी अगर आप क्लास ट्वेल्थ पास आउट हैं विथ अदर टेन प्लस टू। अब ये क्या है कि इसमें बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन है विथ अदर टेन प्लस टू कि अलग-अलग स्टेट के अलग-अलग कुछ क्राइटेरिया हैं, स्टेट बोर्ड का कुछ अलग-अलग है। तो अगर आप ड्रॉपर हैं तो मर्जी है आपकी, क्लास कोड टू लगा लीजिए, कोड थ्री लगा लीजिए, बट कुछ स्टेट में अलग क्राइटेरिया होता है कि वो टेन प्लस टू या कुछ प्री यूनिवर्सिटी, क्या आपने कुछ यूनिवर्सिटी लगा लिया कोड टू, या मतलब इसमें बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन है, ये क्लियर नहीं है कोड की क्या है, ठीक है। बट कोड फोर टोटली तरीके से क्लियर है कि टेन प्लस टू हैं आप और साथ के साथ आपने कुछ प्रोफेशनल डिग्री ले लिया है, जैसे बी फार्मा आपने कर लिया है या कुछ प्रोफेशनल डिग्री है, तो उसके साथ कि कोई डिप्लोमा आपने करा है, है ना, तो उसके लिए आप जो है कोड फोर लगा सकते हैं, ठीक है। कोड फाइव का मतलब ये है कि आप क्लास आप ट्वेल्थ पास हो चुके हैं और बीएससी परसुइंग है। बीएससी परसुइंग का मतलब ये है कि आप बीएससी फर्स्ट ईयर में हैं अभी, या बीएससी सेकेंड ईयर में हैं अभी, या बीएससी थर्ड ईयर में हैं अभी आप, तो थर्ड ईयर तक आप कोड फिफ्थ लगा सकते हैं। कोड सिक्स का मतलब ये है कि टेन प्लस टू मतलब आप ट्वेल्थ पास हैं और इसके अलावा बीएससी पास भी हो चुके हैं आप, मतलब बीएससी भी कंप्लीट है, आपके पास बीएससी का प्रमाण है, बीएससी हम आप पास आउट हैं, ठीक है, तो दैट is called आप ये कोड लगा सकते हैं। कोड सेवन टेन प्लस टू, आप टेन प्लस टू हैं और इसके अलावा जो है फॉरनर, आप फॉरनर और इंटरनेशनल मतलब कि कुछ ऐसे होते हैं जो फॉरेन से टेन प्लस टू करके आते हैं या कुछ मतलब कि फॉरेन का कुछ कोटा वोटा भी रहता है, तो ये मुझे लगता है कि ये कोड जो है उन लोगों के लिए है जो एनआरआई वगैरह हैं या मतलब कि डिफरेंट, मुझे लग रहा है कि ये डिफरेंट है। तो आ, तो ये कोड लगा सकते हैं। अब कन्फ्यूजन ये होता है कि आप जल्दीबाजी में कोई भी कोड लगा दिए, है ना, कोई भी कोड अगर आप लगा देंगे तो आपको डरने की उतनी खास ज़रूरत नहीं है। डरने की इसलिए खास ज़रूरत नहीं है कि इन सब चीज़ों को ज़्यादा मतलब महत्व नहीं दिया जाता है। मतलब मुझे ऐसा लगता है कि अगर आपका लिस्ट में नाम आ गया, ठीक है, तो यस, बस आपको प्रमाण देना पड़ेगा कि आप क्लास ट्वेल्थ पास आउट हैं, ठीक है, क्योंकि NEET के लिए जो क्राइटेरिया है वो क्राइटेरिया जो है आपका ट्वेल्थ पास होना है। This is a criteria. Twelfth appearing है तो आप एलेवेंथ ट्वेल्थ और उस वक्त सब चीज़ हो ही जाता है। तो मुझे नहीं लगता है कि ये सारे क्राइटेरिया जो हैं देखा जाता है। मैंने अपने टाइम में तो नहीं इस सब चीज़ों को देखा था, क्योंकि उत, उतना होता ही नहीं है। मतलब जब आप काउंसलिंग वगैरह में जाएंगे तो ये सब चीज़ों को ध्यान ही नहीं दिया जाता है। ट्वेल्थ पास आउट हैं, अपना नंबर उतना आ रहा है, आपका रैंक में लिस्ट में नाम है, तो आराम से होगा। हाँ, सारे सर्टिफिकेट होना चाहिए आपका, क्लास टेंथ का सर्टिफिकेट होना चाहिए, क्लास एलेवेंथ का भी आजकल मिल रहा है, ट्वेल्थ का होना चाहिए। अगर आप ओ बी सी एस टी वगैरह हैं तो उनका भी सर्टिफिकेट होना चाहिए। तो ये सारे प्रमाण तो आजकल सबके पास होते हैं, बट इसमें बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन है। तो इस कन्फ्यूजन को ज़्यादा आपको ध्यान में नहीं रख के अपना जल्दी से अपना फॉर्म भर देना है और अपने पढ़ाई पे लग जाना है, राइट। तो यही चीज़ें हैं, तो ज़्यादा हेक्टिक और पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। सो, इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा अगर आप नए हैं तो। जो भी इन्फॉर्मेशन होगा NEET से रिलेटेड वो सारा चीज़ आपको शेयर किया जाएगा और आपको जानना बहुत ज़रूरी होगा। Thank you.